हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका visual arts with Vinny में। फ्रेंड्स, हम अपने आर्ट मूवमेंट्स के ही टॉपिक को आज वापस से लेके आए हैं, जो बहुत इम्पोर्टेंट है आर्ट एग्जाम्स की दृष्टि से या आर्ट हिस्ट्री की दृष्टि से। दोस्तों, fauvism, फ़ाववाद, जिसको आप नॉर्मल उसमें बोले तो जंगलवाद भी कहते हैं, ठीक है, कहीं हिंदी में देखेंगे तो जंगलवाद भी कहते हैं। ये कला आंदोलन जो कि हम बोलेंगे कि 20वीं शताब्दी का माना जाता है, उसकी शुरुआत का माना जाता है, उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। इम्पॉर्टेंट है, henry mattise इम्पॉर्टेंट है, बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि जैसे आपको पता है जिस तरह के पिकासो इम्पॉर्टेंट है, ये 20वीं शताब्दी के ये दोनों मुख्य आधुनिक कलाकार माने जाते हैं, ठीक है। तो हम आज देख लेते हैं fauvism. अगर इससे पहले के कला आंदोलन आपने नहीं देखे, वैसे तो देख ही लिए होंगे, तो आपको लिंक में भी मिल जाएगा, चैनल playlist में भी मिल जाएगा, आप लोग देख लीजिएगा। नेट को लेके, एग्जाम, अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को लेके आपके कोई भी डाउट्स हुए तो visual arts with Vinny Telegram public group पे आप ज्वाइन हो सकते हैं। उसका कोई वो बिल्कुल फ्री है, कोई कॉस्ट नहीं है उसका, और ये डेली कोचिंग जैसा ही है कि हम वहाँ पे क्विजेज और ये सब आपके डाउट्स वहाँ पे शेयर होते हैं। और भी कोई अगर डाउट हो जिसका टेलीग्राम अकाउंट नहीं हो तो आप instagram पे भी फॉलो करके डीएम कर सकते हैं।
चलिए देखिए दोस्तों, लास्ट टाइम जब हम लोग देख रहे थे, हमने symbolism पढ़ा, हमने प्रतीकवाद पढ़ा, आर्ट नोवूज पढ़े, ये सब पढ़ा, तो ये सब उन्नीसवीं शताब्दी के हम लोग टाइमिंग्स देख रहे थे, एंडिंग देख रहे थे। यहाँ अब हम समझते हैं कि जब बीसवीं शताब्दी में कदम रखा, एक चेंज आया, एक स्लाइटली चेंज आया, तो आ, क्या हुआ है ना। तो कुछ नहीं, मेरे हिसाब से तो सिर्फ जो मॉडर्निज्म, जो आधुनिकता प्रभाववाद के समय शुरुआत हो गई थी, उसी को और चार चांद लगाने का काम बीसवीं शताब्दी ने किया, ठीक है। तो इस समय की कला को प्रयोगात्मक कहा गया। प्रयोगात्मक मतलब एक्सपेरिमेंटल कहा गया। क्या कहा गया? एक्सपेरिमेंटल कहा गया। क्यों? क्योंकि इस समय डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्सपेरिमेंट्स हुए। बीसवीं शताब्दी, अभी ये बात सिर्फ अपन fauvism की नहीं कर रहे हैं, जो आगे आर्ट मूवमेंट्स आएंगे, क्यूबिज्म है, श्योरिज्म है, एक्सप्रेशनिज्म है, तो ये सब क्या है, ये सब प्रयोगात्मक टाइम है और ये मोस्टली एक्सपेरिमेंटल रहा ट्वेंटियथ सेंचुरी। बीसवीं शताब्दी की पृष्ठभूमि जो बैकग्राउंड है उसमें सबसे पहले का योगदान किसका हुआ है, तो भाई सीजा गोगा वॉन गॉग, मीन्स जो पोस्ट इम्प्रेशनिस्ट आर्टिस्ट थे। बैकग्राउंड की बात की गई है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये कलाकार बीसवीं शताब्दी के कलाकार हैं, ये उन्नीसवीं शताब्दी के कलाकार हैं और इन कलाकारों का योगदान रहा है। मतलब बीसवीं शताब्दी जो आज हमारे सामने है, जो हम पढ़ने वाले हैं, उसको बैकग्राउंड देने या उसकी पृष्ठभूमि या हम बोलेंगे कि उसको आगे लाने का श्रेय बैक से किसका जाता है, ये कुछ इम्प्रेशनिस्ट आर्टिस्ट का जाता है, ठीक है। सेज़ान गोगा जो हम पोस्ट इम्प्रेशनिस्ट में देख चुके हैं। पिकासो ने क्या किया, पिकासो ने जो है आधुनिक कला मतलब मॉडर्न आर्ट को एक सार्वभौमिक संस्कृति के तौर पे बताया, एक यूनिवर्सली कल्चर के तौर पे बताया, बिल्कुल, क्योंकि आज हम भारत में बैठे हैं तो भी हम कह रहे हैं कि पिकासो मीन्स मॉडर्न आर्ट। तो एक बीसवीं शताब्दी के बहुत बड़े, one of the two are the most, ये याद रखिएगा, two are the most important artist of modern art twentieth century के। कौन है? पिकासो और मटाइस, ठीक है। तो पिकासो ने जो है ये यूनिवर्सली चीज़ों को, मॉडर्न आर्ट को यूनिवर्सली मतलब बताया कि इट इज़ नेसेसरी है ना, और ये होना चाहिए। और पिकासो का जो कार्य है उसको इजी किसने बनाया? मैटिस ने। तो मैटिस ने भी इसकी इस चीज़ में जो इसका एक टारगेट था कि हम मॉडर्न आर्ट को एक यूनिवर्सली उस चीज़ को पेश करें, तो उसको इजी किसने बताया था? तो henry mattise ने, ठीक है। अब henry mattise के बारे में तो हम अभी पढ़ेंगे ही सही, लेकिन उससे पहले हम देख लेते हैं कि what is fauvist movement, ठीक है। तो फॉविस्ट मूवमेंट क्या है उससे पहले हम ये चीज़ इसलिए बताना चाह रही हूँ कि देखिए जो रंग शुद्धता है, रंग शुद्धता प्रभाववादी है, ठीक है। मतलब आप अगर उसको बोलो कि, कि ये कहीं प्रभाववाद से ऑपोजिट है तो बिल्कुल ऑपोजिट नहीं है। प्रभाववादी की जो चीज़ थी जो उन लोगों ने स्टार्ट किया था उसी को चार चाँद लगाने का काम विथ वाइब्रेंट कलर्स, कलर के वाइब्रेंट पेचेस, इन सब चीज़ों से उसी चीज़ को आगे बढ़ाने का काम फ़ाववाद का था, ठीक है। तो एक प्रभाववादी जो है उस इम्प्रेशनिस्ट रंग शुद्धता यहाँ पे हमको मिली है कि डायरेक्ट डायरेक्ट लगाने, मोटे मोटे कलर्स लगाने कोई मतलब नहीं है। बाकी न्यू इम्प्रेशन प्रभाववादी बिल्कुल उसका भी काम है, क्योंकि आगे बहुत हम आर्टिस्ट भी देखेंगे कि बिल्कुल जंगलवाद तौर पे, फाववादी तौर पे काम किया है, लेकिन पॉइंटलिज्म का बहुत अच्छे से यूज़ किया है। हेनरी डेराइन को का मतलब उस चीज़ का फेमस है जो हम आगे देखेंगे, ठीक है। वैसे ही जापानी प्रिंट्स जो अलंकारिकता के लिए जानी जाती है, मतलब तो वो उसके जापानी प्रिंट्स के अलंकारिकता भी हमको यहाँ पे कहीं कहीं मिल जाती है। आदिम कला, प्रिमिटिव आर्ट जो है ना, प्रिमिटिव आर्ट से जो हम बोलते हैं पॉल गोगिन, देखो पृष्ठभूमि की बात हुई है, पृष्ठभूमि में अभी बता दिया कि पॉल गोगा ने भी एक अपना योगदान दिया। तो प्रिमिटिव आर्ट से इंस्पायर्ड थे वो, तो बिल्कुल प्रिमिटिव आर्ट भी उसमें दिखती है। symbolism, प्रतीकवाद जो हम लास्ट वीडियो में पढ़ चुके हैं, तो उसके क्योंकि प्यूनर ही पॉल गोगिन थे, तो वो चीज़ भी आपको इसमें देखने को मिलती है यहाँ के उसमें। और नाभि कला, नाभि कला तो बिल्कुल आपको पता है कि the followers of Paul Gauguin, उनके नाम से नाभि कला बनी है। तो ये सारी चीज़ों का मिक्सचर एक तरह से हमको फ़ाववाद में मिलता है, ऑल थिंग्स, है ना। तो ये अगर आ जाए तो आप बिल्कुल देख सकते हैं कि हाँ, इन सब का प्रभाव फ़ाववादियों में मिलता है। The very important time period क्या था, तो 1905 से 1908 10 तक चलता रहा, बट 1905 आपको याद रखना है कि वो वहां से उसका स्टार्टिंग हो गया था। चलिए अब आगे चलते हैं। देखिए अभी बात की है अपन fauvism 1905 में स्टार्ट हुआ। सालोन डे ऑटम जो है पेरिस में, पेरिस में सालोन डे ऑटम इनकी प्रदर्शनी थी, याद रखना प्रदर्शनी थी। और पेरिस बोले तो फ्रांस। तो आपको मैंने जब भी बोला है कोई भी art movement है उनको ये चीज़ें ज़रूर याद रखना कि साल चालू हुई, कहाँ पे चालू हुई, ठीक है। तो ये 1905 की है fauvism और फ्रांस में स्टार्ट हुई है, ठीक है। पेरिस में सोलन डे ऑटम नाम का एग्जीबिशन लगा था। किस किस कौन कौन था इसमें पार्टिसिपेंट, तो ये देख लीजिए। henry mattise थे, एंड्रे डेराइन थे, वलानिक थी, रॉल्स थे, मार्केट थे, जैन पुई थी और कमोइन थे। ये सारे जो कलाकार हैं ये आपके फॉविस्ट के सोलन डे ऑटम उस नाम के एग्जीबिशन में इन्वॉल्व थे। इसको देख के घबराने की जरूरत नहीं है, हम इनको एक एक को डिटेल में आगे पढ़ने वाले हैं। इन लोगों ने जब लोगों ने इनने जो पेंटिंग्स लगाई तो लोगों ने इनको डेस फॉव्स कह के बुलाया। डेस फॉव्स क्या होता है? डेस फॉव्स का जो लेटिन मीनिंग होता है उसका मतलब होता है वाइल्ड बीस्ट, मतलब जंगली लोग, है ना। तो ये जंगली उनमें क्यों, क्योंकि उनको काम देख के, जब आप फॉविस्ट का काम देखते हैं तो उनको ऐसा ही लगता है कि जैसे किसी जंगली लोगों ने उसको बना दिया। तो इनका काम देख के ये नामकरण दिया गया, तो इसलिए इसका नाम क्या पड़ा, fauvism पड़ा, जिसको ही हमने हिंदी में फ़ाववाद बोल दिया और, और हिंदी में बोले तो उसको जंगलवाद कह दिया, ठीक है। तो ये जो चीज़ है इसीलिए fauvism का फॉविस्ट मतलब वाइल्ड बीस्ट और वाइल्ड बीस्ट मतलब जंगल, तो इसलिए हिंदी में दो नाम हो गए, ठीक है। ये अधिकांश कलाकार वेरी इंपॉर्टेंट गुस्टाव मेरू के शिष्य थे, मतलब henry mattise के गुरु कौन है, क्वेश्चन आ सकता है, जैसे कि अदर आर्टिस्ट का आता है तो वो गुस्टाव मेरू थे। और जंगलवादी कलाकार ऐसा भी आ सकता है कि जंगलवादी कलाकार जो हैं उस उनके गुरु कौन रहे हैं, तो वो गुस्टाव मेरू है। या गुस्टाव मेरू के शिष्य पूछ लिए तो वो भी आप जान सकते हैं कि फॉविस्ट आर्टिस्ट ने जो प्रेरणा ली थी इनसे वो स्टार्टिंग में इनके साथ वो थे, सीखे थे, ठीक। तो अब पहला आर्टिस्ट पढ़ते हैं henry mattise, वरिष्ठ ट्वेंटियथ सेंचुरी के मॉडर्न पेंटर इक्वल वो रखते हैं जो पिकासो रखता है। जो वैल्यू पिकासो की है वो henry mattise की है। 1869 से 1954 इनका टाइम पीरियड है। आ, अच्छा, मैं एक पिछले वीडियो में ऐसा हो गया था, शायद कंफ्यूजन वो जल्दी जल्दी हम बनाने के चक्कर में मैं इनका टाइम पीरियड शायद थोड़ा सा गलत लिखती हूँ, तो उसके लिए मैं सॉरी, दिल से मुझे बहुत बुरा लगता है, लेकिन मैं फिर नीचे कमेंट पिन कर देती हूँ क्योंकि इतने सारे आर्टिस्ट रहते हैं तो एकदम याद तो नहीं रहता, पर हाँ मुझे देख के मैं जो लिखती हूँ तो वो मुझे थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए, तो मैं आगे से बिल्कुल ध्यान रखूँगी। लेकिन ऐसा हुआ तो वो पिन कर देती हूँ, तो आप प्लीज़ अगर आपको एक बार थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है डेट्स को लेके तो आप वीडियो का कमेंट सेक्शन ज़रूर चेक कर लीजिए, उसमें मैं पिन कर देती हूँ। पूरा वीडियो तो मैं एडिट नहीं कर सकती इसलिए, ठीक है। अब henry mattise, इन्होंने अनुपातहीन आकृति चित्रण किया, मतलब जो आकृति बनाई है, जो पेंटिंग्स बनाई हैं, उसमें जो फिगर्स हैं वो बहुत डिस्प्रपोर्शन है, अनुपातहीन है, ठीक। अब आगे क्या है, बैंगनी, हरा, नीले रंगों का उपयोग किया है, तो ये आ, इन्हीं ने नहीं, फॉविस्ट, fauvism का भी एक कैरेक्टरिस्टिक्स है कि यहाँ पे बैंगनी, हरे, नीले रंग का उपयोग हुआ है। इनके अनुसार कला और प्रकृति दो भिन्न चीजें हैं। इन्होंने पूर्वकालीन बाइजेंटाइन म्यूरलों का अध्ययन किया है। ठीक है, तो इनके अनुसार जो कला है और नेचर है दो अलग-अलग चीज़ है, है ना। ये थोड़ा सा अंतर हो गया है, जैसे कि हम इम्प्रेशनिस्ट को बोलते हैं तो उनने नेचर्स को इंस्पायर्ड हो के और काम किया, लेकिन इनको क्या लगता है कि हमें जो कला है वो उससे थोड़ा सा अलग है। तो प्रभाव इम्प्रेशनिस्ट है लेकिन ये चीज़ आपको थोड़ी अलग है। दूसरी चीज़, बाइजेंटाइन म्यूरलों का अध्ययन किया है तो बहुत बार क्वेश्चन आया है दूसरी एग्जाम्स में कि फाववादियों की प्रेरणा क्या है। तो बाइजेंटाइन के म्यूरल्स जो मोज़ेक्स हैं, ये मायने के जो कांच है, रंगीन कांच, उसकी उनने प्रेरणा ली है और वो उसका इफेक्ट उनकी पेंटिंग्स में हमको देखने को मिलता है। इन्होंने अधिक चित्रों में सबसे अधिक महत्व रंग को दिया है, बिल्कुल जैसे कि इम्प्रेशनिस्ट ने भी किया था वैसे ही चित्रों में उन्होंने सबसे अधिक ना फॉर्म देखा ना प्रोपोर्शन देखा, आप खुद देख रहे हैं ऊपर मैं बता चुकी हूँ, लेकिन रंगों को उनने सबसे ज़्यादा महत्व दिया है। मैटिस उत्तर प्रभाववाद मतलब पोस्ट इम्प्रेशनिज्म और आधुनिक युग के बीच की कड़ी है। अभी बात आप इसको बिल्कुल अच्छे से समझ पाओगे, क्यों? क्योंकि जो आधुनिक युग आ रहा है मतलब पिकासो का युग आ रहा है, आ रहा है ना, क्यूबिस्ट आ रहा है, अगला वही पढ़ेंगे। और जो चले गया पोस्ट इम्प्रेशनिस्ट, जो अभी अपन ने फर्स्ट स्लाइड में ही देखा, पॉल गोगिन का बारे में देखा, वॉन गॉग के बारे में बात की, तो ये जो सब हैं ये सब पोस्ट इम्प्रेशनिस्ट हैं और इनको उसका भी प्रभाव फाववादी में आ रहा है, लेकिन आने वाली जो आधुनिकता है उसका भी प्रभाव फाववादी से स्टार्ट हो रहा है। तो वो उस दोनों को जोड़ने का काम henry mattise ने किया है, दैट मीन्स fauvism ने किया है। तो पोस्ट impressionism और जो आगे मॉडर्न एरा आएगा उसको आ, मतलब आ ही रहा है, आ गया है, उसको एक तरह से कड़ी के बीच में उनने जोड़ दिया है। 1891 में ये पेरिस गए, गुस्टाफ मेरूट इनके शिष्य थे। अभी ऊपर बात की है अपन ने, गुस्टाफ मेरू इनके शिष्य थे, कहाँ पे? पेरिस में। 1896 में गुस्टाफ मेरू की मृत्यु के बाद चित्रकला का अध्यक्ष कौन बन गया? करमोन बन गया, और उनने मैटिस को वहां से निकाल दिया, मतलब पटती नहीं थी तो निकाल दिया, है ना। तो 1896 तक तो वो उधर थे चित्रशाला में, लेकिन उसके बाद वो वहां से निकल गए गुस्टाफ मेरूट की डेथ के बाद। 1899 में इनने नव प्रवादी प्रयोग यूज किया। नव प्रवादी मतलब पता है आपको, बिंदुओं के से छोटे छोटे बिंदुओं को रंगीन तरह से बिंदु को यूज किया। ये आधुनिक युग के दो कलाकारों में से एक हैं, आपको बता दिया, एक पिकासो हैं, दूसरे ये हैं। 1920 में इनका समय नाइस पीरियड कहलाता है, है ना, कभी आ जाए कि नाइस पीरियड किसका होता है, तो 1920 का जो समय इनका है वो इनका नाइस पीरियड, मतलब अच्छा कार्य इनने, उत्कृष्ट कार्य किया, तो उसको इस एक नाइस पीरियड के नाम से, मतलब गोल्डन एज समझते हैं ना आप, वही नाम से बोला है। 1935 में इन्हें स्थिर चित्रण और आकृति चित्रण किया।
1954 में मैटिस की मृत्यु हो गई। इससे ऊपर आपने पेपर कटिंग कार्य के लिए भी जाने जाते हैं। क्वेश्चन आता है कौन आर्टिस्ट है जो अपने पेपर कटिंग वर्क के लिए जाना जाता है, तो वो henry mattise है। कौन आर्टिस्ट है जिनने शॉक टेक्टिक्स किया, तो वो henry mattise हैं। पेंटिंग देखिए आप अब, द डिनर टेबल 1896 में ऑयल ऑन कैनवास किसने बनाई है? henry mattise ने बनाई है। ये देखिए open window oil on canvas, ये सैलून डे पेरिस 1905 में वो जो आपकी एग्जीबिशन थी ना उसमें ये लगा था। तो आप इसमें सब देख सकते हैं जो कलर्स यूज़ किए हैं क्या वही है, मैंने आपको बताया जो बाइजेंटाइन म्यूरल्स की प्रेरणा लेके काम किया है, पॉइंटलिज्म दिखा है, सब कुछ यहाँ पे आपको दिखा है, मोटे मोटे, और इम्प्रेशनिस्ट इफेक्ट भी दिखा होगा। Women with hat oil on canvas, माना जाता है कि ये मैडम मैटाइस हैं, ठीक है। 1905 में इस तरह से उनने उस चीज़ उनको देखिए किस तरह से जंगलियों की तरह बोलते हैं ना कलर लगाया है, और वो चीज़ इतनी फेमस हो गई। वो भी मैडम मैटाइस हैं। ये जो ग्रीन स्ट्रिप है दोनों चीज़ आ सकती है, है ना, याद रखना, इसलिए मैंने नीचे ही लिख दिया। तो इसको कभी इसका नाम पोर्ट्रेट ऑफ मैडम मैटाइस भी आता है, लेकिन ग्रीन स्ट्रिप भी। तो ग्रीन स्ट्रिप एक कोई पेंटिंग नहीं है, इस पोर्ट्रेट है मैडम मैटाइस का, और उसमें ये जो ग्रीन कलर का जिस तरह से यूज़ किया है ये इसमें इनने पहचान दे दी इनको, ठीक है। तो ये भी ऑयल ऑन कैनवास है। जॉय ऑफ लाइफ, जीवन का आनंद, इम्पोर्टेंट आया है एक आध एग्जाम में, किसने बनाया 1905 में, तो ये मैटाइस ने। आप ऊपर देखिए इनको ज़रा कि इनकी मतलब बॉडी फिगर प्रोपोर्शन देखिए, किस चीज़ पे सबसे पहले ध्यान जा रहा है, ध्यान सिर्फ कलरों पे जा रहा है, क्यों? क्योंकि उसका उद्देश्य ही यही है, इसलिए ये फाववादी कहलाते हैं। ना इसके प्रोपोर्शंस पे आप ध्यान दे रहे हो, ना फॉर्म पे, ना इवन सब्जेक्ट पे, आप सबसे पहले कलर देख रहे हो, उसके बाद आप सब्जेक्ट को समझ रहे हो, ठीक है। तो ये जॉय ऑफ लाइफ इस तरह से क्रिएट किया है उन्हें। द डांसर देख लीजिए कितना डिस्प्रोपोर्शनली उनको बनाया है उनकी एनाटॉमी, लेकिन स्टिल उनके रंगों के कारण ये चीज़ आपको अच्छी दिख रही है, मतलब ये पेंटिंग्स फेमस हुई हैं। गोल्ड फिश किसका पेंटिंग है 1912 में, ऑयल ऑन कैनवास, ये भी henry mattise का पेंटिंग है। The red studio very important question में आता है, तो ये इस तरह का पेंटिंग देखिए, पूरा लाल कलर का जिस तरह का यूज उनने किया है, ये henry mattise का पेंटिंग है। Piano lesson oil on canvas, ये भी henry mattise का पेंटिंग है। द वाइट पर्ल्स, ये एक पोर्ट्रेट है, ये भी henry mattise का पेंटिंग है। जॉर्ज रोल्ट, ये एक और फाववादी कलाकार, इनका जन्म भी पेरिस में हुआ है। यह फाव कला कलाकारों के आदर्शों से पूर्णतः सहमत नहीं थे, लेकिन थोड़ा बहुत काम किया है इसलिए उसमें अपन ने रख लिया। इन्होंने अंधेरी रंग योजना का उपयोग किया है, मतलब डार्क कलर स्कीम यूज करी है।
यह मध्ययुगीन रंगीन कांचों से प्रभावित थे, समझ गए, बाइजेंटाइन मतलब। तो ये एक फॉविस्ट की कॉमन प्रॉपर्टी है कि आप कैरेक्टरिस्टिक्स है कि ये उससे प्रभावित थे। ये जो थे रोल्ट ही 1898 में मैरो म्यूजियम के प्रथम क्यूरेटर बने थे। जॉर्ज रोल्ट को इसलिए पढ़ाया कि उनका ये वाला काम बहुत बार नेट के एग्जाम में आया है कि क्लोन किसने बनाया है। तो ये क्लोन इट्स मतलब क्लोन सिर्फ एक नहीं है, दो तीन बनाए हैं इस तरह का जो क्लोन उनने बनाए हैं वो ऑयल ऑन कैनवास है, जॉर्ज रोल्ट का बनाया गया है। थ्री जजेस मतलब तीन जज आप समझ रहे हैं, गॉच और ऑयल ऑन बोर्ड है, जॉर्ज रोल्ट ने बनाया है। Seeing in darkness aquatint etching है, ये भी जॉर्ज रोल्ट का बनाया गया है। तीसरा जो फॉविस्ट आर्टिस्ट आते हैं वो आते हैं वलामेंक, ठीक है, मॉरिस वलामेंक, नाम याद रखो तो कम से कम वो भी बहुत हो जाता है। इनका जन्म पेरिस में हुआ, ये एक म्यूजिशियन के बेटे थे। यह साइकिल दौड़, वायलिन वादक, लेखन, भीड़ भाड़ आदि से प्रभावित थे। इन चीज़ों से, साइकिलिंग, वायलिनिस्ट, म्यूजिशियंस चीज़ें, क्योंकि म्यूजिशियन के बेटे थे तो एक वो भी चीज़ होगी। राइटिंग, क्राउड, भीड़ भाड़ मतलब उससे प्रभावित थे। He was the first artist, ये वो पहले आर्टिस्ट थे बीसवीं शताब्दी के जिनने विद्रोह का स्वर उठाने चालू किया, ठीक है। बीसवीं शताब्दी में एक विद्रोह का स्वर उनने उठाना चालू किया। आंधी तूफान के जो थंडर स्टॉर्म है उसके बहुत दृश्य चित्र इनने बनाए, ठीक है। तो scene at Chateau oil on canvas, आप इसमें देख सकते हैं वलामिन के पॉइंटलिज्म को और इम्प्रेशनिज्म को किस तरह से यूज़ किया है इनने, सफ़ेद रंग के बिंदुओं उठा लगा के और अलग-अलग चीज़ों से उनने उसका इफेक्ट दिया है। पोर्ट्रेट ऑफ डेराइन, डेराइन जिनका भी हम बात करें क्वेश्चन आ सकता है, डेराइन भी एक फॉविस्ट आर्टिस्ट हैं और इनका पोर्ट्रेट किसने बनाया तो वलामिन ने बनवाया है, ऑयल ऑन बोर्ड है ये। देखिए एक बार अच्छे से देख लीजिए कि किस तरह से कलर स्ट्रोक्स लगाते थे, किस तरह से काम किया जाता था, और this is the only reason कि ये फाओवादी हैं। देखिए एक अलग ही एक एकदम जो जंगलीपन है एक तरह से बोलेंगे वो उसमें दिखता है, लेकिन इसकी बात अलग है। कलर देखिए लाल कलर लगा दिया है, ठीक है। गर्ल एट रेड मोट क्या बनाया है देखिए, कोई देखेगा आंखें, किसी को प्रॉपर करने की कोशिश नहीं करिए, बस स्टिल ये एक बहुत सुंदर आर्ट वर्क है, ठीक है। किस तरह से उसके डॉट्स पॉइंटलिज्म से पूरी सब चीज़ों का यूज़ किया है ये आप देख सकते हैं। तो girl at red moat, gardener, सिर्फ इम्प्रेशन आ रहा है कि वो एक गार्डनर है, पेड़ कैसे जा रहे हैं आपको कोई मतलब नहीं है, ठीक है, लेकिन कलर्स पे जो भाव जा रहा है वो उसको उनने इफेक्ट वो लाने की कोशिश की है। विलेज स्ट्रीट रीड पैन और ब्लैंकिंग से इनने बनाया है।
अब एंड्रे डेराइन एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिस्ट हैं, ये भी एक fauvism के, अठारह सौ अस्सी से 1954। ये अकेडमी में पढ़ने वाला मैटिस, जहाँ जिस अकेडमी में मतलब गुस्टाव मेरुट का ही शिष्य है, जिस अकेडमी में पढ़ता था वहाँ पे मैटिस भी विद्यार्थी थे। ये नेग्रो स्कल्पचर और सीजान से प्रभावित थे, ठीक है। इन्होंने पिट्सबर्ग के कार्नेजी पुरस्कार प्राप्त किया था। ये भी चमकदार रंग मतलब बिंदुवादी पर, मतलब 1914 में इनने वही डॉट्स और चमकदार उनसे बिंदुवादी प्रवृत्ति से काम किया था। 1919 के बाद इन्होंने ऑलिव ग्रीन का यूज ज़्यादा किया। 1954 में सड़क दुर्घटना में इनकी डेथ हो गई थी। तो देखिए आप ऑलिव ग्रीन का मतलब उसके बाद उन्होंने ऑलिव ग्रीन का यूज ज़्यादा किया। डांस इनका पेंटिंग है, किस तरह से यूज ऑफ वाइब्रेंट कलर्स देखिए कि कलर्स किस तरह से कलर्स को यूज किया गया है, ठीक है। ये ब्रिज देखिए, ठीक है, पॉइंटलिज्म टेक्निक है पूरा, ट्रीज एंड मॉर्निंग। ये देखिए किस तरह से वाइट बिंदु और जो बता रही हूँ ना मैं आपको, कौन कहेगा कि ये फॉविस्ट आर्टिस्ट, फॉविस्ट का पेंटिंग है और न्यू impressionism का है। तो न्यू impressionism में भी फॉविस्ट आर्टिस्ट ने काम किया, ये याद रखना। ये वाटर लुलु देखिए पूरा वही इम्प्रेशनिस्ट है, लेकिन ब्लू और वायलेट का जिस तरह का डायनामिक यूज है ये फॉविस्ट है, ठीक है। तो वो चीज़ आप उसको देखिए। राउल डफी, इनका जन्म संगीत प्रेमी परिवार में हुआ था, ठीक है। इन पर सागरीय सौंदर्य के प्राकृतिक वातावरण पर प्रभाव पड़ा, मतलब जो भी नेचुरल एनवायरनमेंट है ओशन का और इसका ब्यूटी, उसका प्रभाव पड़ा। 1911 में डफी ने कास्ट प्रिंटिंग मतलब वुड प्रिंटिंग ग्राफिक माध्यम उससे भी चित्र छापे। इन्होंने गतिपूर्ण रेखा, डायनेमिक लाइंस और फाववादी रंगों का समन्वय कर दिया, ठीक है। कलर्स फाववादी यूज की और गतिपूर्ण रेखा यूज की। इनने सर्वाधिक चित्र सागर तट के हैं। संगीत कक्ष के ऐसे बहुत सारे जो पेंटिंग्स हैं सीरीज जैसी वो उनने बनाई। घोड़े का दौड़ इस तरह से क्लियर दिख नहीं रहा, बट इस तरह की घोड़े की दौड़, नाव की दौड़, ये दिख रहे हैं आप, देख रहे हैं कितना बढ़िया वाइब्रेंट कलर्स मोस्टली कौन सी, बस ऐसे ही क्वेश्चंस बनते हैं फॉरवर्ड। जब सबके पेंटिंग्स देख लोगे तो आपको याद रह जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं एक और लास्ट आर्टिस्ट देखते हैं, एल्बर्ट मार्केट, ठीक है। इनका आरंभिक कार्य फॉरवर्ड में है, पर धीरे धीरे वो इस शैली से अलग हो गए थे। पर नाम आ जाए तो इसलिए कभी के मार्केट संबंधित थे क्या, तो इसलिए थोड़ा सा हमको देख लेना चाहिए। जापानीज आर्ट से इन्फ्लुएंस थे तो फॉरवर्ड ही थे ही सही। हैवी लाइंस और अनयूजुअल कलर्स का इन्हें यूज किया, ठीक है। तो ये था आपका fauvism प्रभाव, वो क्या बोलते हैं, जंगलवाद। उम्मीद है आपको समझ आया। बस इनको समझ के रखोगे तो क्वेश्चन कोई भी आएंगे हम करेक्ट कर सकते हैं, हमें पता है कि किस शैली में काम करते हैं, किस तरह से काम करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया fauvism. अब जो अगला हम देखेंगे वो है एक्सप्रेशनिज्म, अभिव्यंजनावाद, ठीक है। तो अभिव्यंजनावाद के साथ जल्दी लौटेंगे, तब तक आप बिल्कुल ये तो चल रहा है, लेकिन साथ साथ प्लीज़ प्रीवियस ईयर पेपर को सॉल्व करना ना छोड़ें। अगर एक बार हो गया है तो दूसरी बार फिर करें, हमें एक बार में हमें वो याद नहीं रहता है, ठीक है। Thank you so much, bye bye, all the best.